हालो फ्रेंड्स आपका स्वागत है अनीज का कीचन में तो जिल लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए चलिए आज हम चलना है खेतों में पार इस रेड़ी हमें आज दे किया हो आँ पर देखिए हरी मेच की खेती की गई है बहुत ही खुपसूरत हरी मेच की खेती एंब बहुत ही कुपसूरत लग़ा है और इसमें देखिए कितने ध्यर सारी मेच्ञें फरेह थे यहां पर देखिए पौदे भर भर के मेसी जोह की पेड़ों में फरे हैं और इनको हम तोड़ लेते हैं मित्या भी हरी मिचकोतोंने मदद करती है मंदियों में बेचने के लिए हरी मिर्च को तोड़ रहे हैं सभी लोग और मैं भी धर मिचको देखके तोड़ती हूं जो काफी हरे भरे और बड़े हैं जो मिर्च हैं तो आज मैं जो बनाओंगी रेस्प्यूर मिर्च का अचार तो एक टोकरी फिर पहले मिर्च को तोड़ लेते हैं यहां पर देखें हमने एक टोकरी भरे हरी मिर्च को तोड़ लिया है चलिए मिर्च तोड़ने के बाद चलते हैं अब घर की तरफ प्रफ 아니egeं पर जाद संदेग्ड़ को वा इंपड़ने के बेसमा श्रहिते हैं प्रफ़ स вкус तोड़ने के प Alrighty voll उन शेंगे हैं भी थूद डोब हुड़ने सफब द Patreon कि यहां पर देखिए हम घर पर आ गए हैं और जो हरी मेच के डंठल है उनको अलग निकाल लेते हैं और बड़े-बड़े मेच जो है छाट के ठाली में रखते हैं और इनको हमें एक बार पानिस अच्छे से धो लेते हैं अब हम बीच से इनकी दो भाग कर लेते हैं हरी मेच की चूले पर हम कढ़ाई को रखते हैं यहां पर हमने साबूत मसाले लिए साबूत धनिया सौप सरसो और मेथी लिया है इनको हम कढ़ाई में थोड़ा सा भूलेंगे कढ़ाई हमारा गरम हो गया है इसमें डालेंगे हम साबूत धनिया सौप डालेंगे और मेथी दाना और इसमें थोड़ा साम सरसो डालके इन मसालों घम थोड़ा सा भूलेंगे मसालों को हमने भूल लिया है थोड़ा सा अब हम इसको सिल्वट्टे पीस लेते हैं और इसमें हम थोड़ा सा हींग भी डाल देते हैं और इसमें हमने थोड़ा सा लेशन की कलिया भी लिया है इसको भी साथ में पीसेंगे जिससे मीच के जोवचार में जो खुश्बू आएगी वह बहुत अच्छी आती और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा आता है तो इन पर देखिए सबी चीजों को हमने अच्छे से पीस लिया है अब इसको हम एक प्लेट में उठा लेते हैं कि कटे हुए मेर्च में हम तेल डालेंगे और इसमें जो हमने मासाले पीसे थे वह डालेंगे और इसमें हम हल्दी पौडर डालेंगे और इसमें हम नमक डालेंगे नमक की मात्रगों थोड़ा समझादा रखते हैं जिसे मीच का तीखा पानों वह कम लगे और इहां पर हमने एक नीबू लिया है इसको वह काटकर हम बिसकाराज डाल देते हैं इसको हम चम्मच की सहता से मसालों को अच्छे सी मेशी में मिलाते हैं थोड़ा से समिर तेल हम और डालेंगे जो हमारे मसाले हैं अच्छे से मिर्ज में मिलिया है यह देखिए हमारे खेतों के ताज एकदम हमने मिर्ज के चार बनाए हैं बहुत ही अच्छे बनाए हैं बहुत ही स्वादिश्ट बना है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा हम फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ धन्यवाद